हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपको स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंद सिंग राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी आरस अगरवास सोलुशन्स की एक्सरसाइज 1C का क्योस्टन नमबर 7 औ बेच में जाहिए वहां पे आप लोगों को सबसे उपर नवदे वाले बेच में प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसके अंदर क्या होगा हमने कॉंस्टे वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर रखें जिसमें सब्ट्रेक्शन कैसे किया जाता है जितने भी कॉंसर्प्ट आप लोगों को समझा रखें आप पहले उनको देख सकते हो उसके बाद में खुद इनको को सौल करने की कोसिश कर सकते हूं तो देखिए हमारे को क्या करना है सब्ट्रेक्ट 3 अपल 4 from 1 अपल 3 पहले तो इसका मीनिंग क्या है इसका मतलब समझो कि हमें 3 अपल 4 को सब्ट्रेक्ट करना किसमें से 1 अपल 3 में से मतलब इसको कैसे लिखा जाएगा 1 अपल 3 माइनस 3 अपल 4 मैं सबको पहले ऐसे ही लिख देता हूँ तो देखो 1 upon 3 minus ये कितना है minus 5 upon 6 ध्यानक ना जिसको subtract करना है उसको पहले अगर है ये positive है तो without bracket लिख दोगी और अगर negative है तो हमेसा क्या करना है bracket के अंदा लिखना है तो यहां क्या होगा minus 3 upon 5 में से subtract करना है minus 8 upon 9 यहां क्या होगा minus 1 में से subtract करना है minus 9 upon 7 यहां क्या करना है 1 में से subtract करना है minus 18 upon 11 यहां क्या होगा 0 में से subtract करना है minus 13 upon 9 और यहां क्या करना है minus 6 by 5 में से subtract करना है minus 32 by 13 I hope आप लोगों कोई चीज यहां तक समझ में आगे होगी अब सब्ट्रक्ट करने के लिए में क्या करना पड़ेगा दोनों का LCM लेना पड़ेगा 3 और 4 का LCM कितना आएगा 12 आएगा इस 12 में 3 से मल्टिप्लाइ करोगे तो माइन आएगा और जब इसमें से इसको सब्ट्रेक्ट करोगे तो माइनस 5 डिवाइड बाए 12 होगा तो यह हमारा क्या हो गया फाइनल एजल्ट हो गया आई होप आप लोगों को यह समझ में आ गई होगी फिर यहां देखो तो सेम यहां दोनों का पहले इसको एक स्टेप और सोल कर लेता हूं मैनस मैनस क्या हो गाएगा प्लस का क्या बीच में क्या है अब दोनों का लेना है तो 3 और 6 का लेना है तो थी और 6 का यह आएगा इस 6 में इस 3 से दिवाइड करेंगे टू तू टाइम होगा तो यह हमारा क्या हो गया answer हो गया I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ रही होगी फिर यहां देखो पहले इसको एक step solve कर लेते हैं तो यह क्या बनेगा minus minus plus हो जाएगा तो minus 3 upon 5 plus 8 upon 9 हो जाएगा जब 9 और 5 का LCM लोगे तो यह आएगा 45 तो इस 45 में 5 से करें तो कितना ताम होगा 9 time 9 को minus 3 से multiply करोगे तो minus 27 बीच में plus है तो plus आएगा इस 45 में 9 से divide करोगे तो 5 time होगा और 5 को 8 से multiply करोगे तो 40 आएगा तो देखो 40-27 करोगे तो कितना आएगा 13 आएगा और नीचे कितना आएगा 45 तो यह हमारा क्या होगे रिजल्ट होगे एक चीज़ और ध्यान रखना है अगर जो रिजल्ट है आगे और सिंप्लिफाई हो रहा है तो हमें इसको सिंप्लेस्ट फोर्म में लिखना है अभी तक क 10 का 9 upon 7 और नीचे इसके 1 लगा लो दोनों का LCM लोगे तो कितना आएगा 7 आएगा इस 7 में इस 1 से डिवाइड करोगे तो 7 टाइम होगा 7 को फिर क्या करना है उपर वाले माइनस 1 से मल्टिप्लाई करोगे तो माइनस का 7 आएगा बीच में प्लस है तो प्लस आजाएगा इ I hope आप लोगों को यह भी समझ में आगया होगा similar SI question यह है तो 1 यह माइनस माइनस प्लस 18 अपोन 11 हो गया नीचे डिवाइटर में 1 लागाएंगे LCM लेंगे तो कितना आएगा 1 और 11 का 11 आएगा 11 में 1 से डिवाइट करोगे तो 11 टाइम होगा 11 को 1 से मल्टिप्लाई करोगे तो 11 आएगा फिर 11 में 11 से divide करोगे तो 1 time होगा फिर 1 को 18 से multiply करोगे तो 18 आएगा उपर जब sum करोगे तो 29 अपोन 11 I hope आप लोगों को यह भी समझ में आ गया होगा फिर देखो next question क्या है कि 0 में से minus करना है minus 13 अपोन 9 तो 0 minus minus क्या होगा plus 13 अपोन 9 तो आप लोगों को यह पता होगा कि किसी भी number में जब 0 8 करते हैं तो 0 एक additive identity कहला भी है तो उससे कोई फरक नहीं पड़ेगा result क्या आएगा 13 अपोन 9 ही आएगा I hope यह भी आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा अब इसको करके देखते हैं तो देखो पहले तो minus minus plus हो जाएगा minus 6 upon 5 plus 32 upon 13 फिर दोनों का कहलेंगे LCM 13 और 5 का LCM लोगे तो यह आएगा 65 तो आप क्या करना होगा हमारे को 65 के अंदर 5 से divide करूगे 13 time होगा 13 को minus 6 से multiply करूगे तो minus का 78 आएगा बीच में plus है तो plus आएगा इस 65 को क्या करेंगे 13 से divide करेंगे तो 5 time होगा 5 को 32 से multiply करोगे तो यह आएगा 160 आएगा फिर क्या करना है दोनों को subtract उपर देखो 160 में से क्या करना है 78 subtract करना है तो देखो 10 में से 8 गया तो 2 बचेगा यहाँ पर बचेगा 15 15 में से यह गया तो 8 बचेगा 15 में से 7 माइनस करेंगे तो कितना बचेगा 8 बचेगा तो 82 हो गया आप चाहो तो इन दोनों को वापस सम करके देखो तो देखो यह 80 और 8160 से ही है divide by 65 तो यह हमारा क्या हो गया final result हो गया I hope आप लोगों को इस सारे क्यास अच्छे से समझ में आगे होंगे एक last question हो रहे है यह भी देख लेते हैं तो यहाँ इसमें से इसको subtract करना है minus 7 upon 4 में से minus करना है minus 7 minus 4 upon 7 minus minus plus 7 हो जाएगा फिर दोनों का LCM लोगे तो 7 आएगा इस 7 में 7 से divide करोगे तो 1 time होगा 1 को minus 4 से multiply करोगे तो minus 4 आएगा बीच में plus है तो plus आएगा इस 7 में 1 से divide करोगे तो 7 time होगा और 7 को 7 से multiply करोगे तो 49 आएगा फिर इसमें से subtract करोगे तो 45 आएगा नीचे आएगा 7 यह हमारा हो गया final result I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आगई होगी अब हम स्टार्ट करते है 8 वाला question 8 question क्या है इसके बागे के 3 parts में next slide पर बताऊँगा यह मैंने पहला question यहां निखा है using the rearrangement property अब यह rearrangement property क्या है इसको समझ पहले मैं यहां समझा देता हूँ आप लोगों को जैसे मालनों कि A plus B plus C plus D यहां दिया हो है इनको add करना है तो आप चाहो तो देखो A और C को एक साथ add कर सकते हो और B और D को क्या कर सकते हो rearrange करके position बदलके एक साथ add कर सकते हो बस ध्यान रखना sign का थोड़ा सा अमारे को ध्यान रखना पड़ेगा तो यहां क्या होगा अब rearrange कैसे करे कौन से को ले इसको इसको साथ में ले तो इसके लिए आप लोगों को यह देख सकते हो इन दोनों के denominator सेम दिखने होंगे तो इनको एक साथ ले लो इन दोनों के denominator से equal है तो इन दोनों को एक साथ ले लो तो rearrange हो जाएंगे तो यहां इसको कैसा लिखा जा सकता है 4 upon 3 plus minus 2 upon 3 इदर आ जाएगा फिर यह plus 3 upon 5 और plus minus 11 upon 5 यह यहां आ जाएगा अब देको plus minus क्या होता है minus 2 by 3 हो गया और इदर 3 by 5 plus minus minus 11 by 5 तो अब इन दोनों को एक साथ 8 कर लो फिर दोनों का जो result आएगा उनको फिर एक साथ 8 कर देंगे तो देखो तो दोनों का LCM कितना आएगा इनका 3 आएगा और इनका कितना आएगा 5 आएगा तो देखो 3 में 3 से divide करोगे 1 time होगा 1 को 4 से multiply करोगे तो 4 आएगा बीच में minus से तो minus आएगा 3 में 3 से divide करोगे 1 time होगा 1 को 2 से multiply करोगे तो 2 आएगा ऐसे ही यहाँ पर 5 में 5 से divide करोगे तो 1 time होगा 1 को 3 से multiply करोगे तो 3 आएगा फिर 5 में 5 से divide करोगे तो 1 time होगा 1 को 11 से multiply करोगे तो 11 और बीच में minus था तो minus आ जाएगा तो देखो 4 minus 2 करोगे यह तो कितना आएगा 2 by 3 आगया यह तो plus यहां कितना आएगा 3 minus 11 तो 11 minus 3 करोगे तो कितना आएगा 8 आएगा minus का बढ़ा है इसलिए minus का 8 आएगा तो कितना आएगा minus 8 upon 5 आप चाहो तो इनको bracket में लिख सकते हो मैं बिना bracket के भी समझा रहा हूँ तो minus plus को जब multiply करोगे तो कितना हो जाएगा minus का 8 upon 5 अब इसका फिर से आगे क्या ले लो LCM ले लो तो 3 और 5 का LCM कितना आता है 15 आता है तो 15 में क्या करोगे 3 से divide करोगे तो कितना होगा 5 time होगा 5 को 2 से multiply करोगे तो 10 आएगा minus फिर इस 15 में 5 से divide करोगे 3 time होगा 3 को 8 से multiply करोगे तो 24 आएगा जब 24 minus 10 करोगे तो कितना आएगा minus 14 divide by 15 तो यह क्या हो गया हमारा final result हो गया I hope आप लोगों को यह चीज़ समझ में आ गई होगी इसे आप note कर लीजिए next slide पर हम लोग इसके बागी के तीनों questions को भी करते है अब हम अगले तीनों questions को solve करते हैं तो देखे हमारा यह second question है इसी पार्ट का यह चार numbers तीवे इनको rearrangement property से क्या करना है हमारे को solve करना है तो कौनसे terms को एक साथ combine करें वो देखो तो देखो यह 3 और 6 इनको एक साथ ला सकते हैं क्योंकि इन दोनों का जब LCM लेंगे तो 6 आ जाएगा और यह 4 और 8 इनको एक साथ लिया जा सकते हैं तो rearrange करके हम क्या लिख सकते हैं कि 3 और इस वाले को एक साथ लिख लेता हूं minus 8 upon 3 plus minus 11 upon 6 और plus minus 1 upon 4 plus 3 upon 8 इन दोनों को एक साथ लिख लेता हूं तो देखो पहले में इनको minus वाले sign को देख लेता हूं इन दोनों को हमें एक साथ solve करना है इन दोनों को एक साथ solve करना है तो दे ऀदर कितना आएगा 8 LCM आएगा इस 6 में 3 से डिवायग करेंगे 2 टाइम होका 2 को सब्सक् grilling करों के 16 अएगा Plus सब्सक्ष से से डिवायड करों के 1 थाइम होका 1 को माई त्यायवन से मतीपलां करों के तो आप चाहलो तो इसको एक step और कर सकते हो, solve पहले मैं काम करता हूँ, एक step और solve कर देता हूँ पहले, plus minus वाला वो तो देखो, minus 8 upon 3 और plus minus minus का 11 upon 6 plus इसको ऐसे कैसे रखता हूँ, 3 upon 8 तो देखो अब क्या ले सकते हो, LCM लोगे इसका 6 आएगा, और इसका LCM कितना आएगा, 8 आएगा, इस 6 में 3 से डिवाइड करोगे, 2 time होगा 2 को minus 8 से multiply करोगे, minus का 16 हो जाएगा, बीच में minus है तो minus आएगा, इस 6 में 6 से divide करो, one time होगा 1 को 11 से multiply करोगे, तो 11 आएगा फिर यहाँ देखो, इस 8 में 4 से divide करोगे, 2 time होगा 2 को minus 1 से multiply करोगे, तो minus 2 आएगा, बीच में plus है, तो plus आएगा, इस 8 में, इस 8 से divide करोगे, तो one time होगा, 1 को 3 से multiply करोगे तो 3 होगा, तो देखो, यहाँ पे कितना बन गया, minus 16 और minus 11, minus 27 by 6 बन गया, और plus यहाँ पे 3 minus 2 करोगे, 1 upon 8 बन गया, आप चाहो तो इसको थोड़ा सा और simplify कर सकते हो, जैसे देखो, यह क्या हो रहा है, 3 से divide हो रहा है, 9 time और यह 3 से divide हो रहा है, 2 time तो अगले step में क्या बन जाएगा, minus 9 by 2, plus 1 upon 8, I hope आप लोगो को यह चीज जो 8, इस 8 में, 8 से divide करोगे 1 time होगा, 1 को 1 से multiply करोगे तो 1 आएगा, minus 36 plus 1 कितना हो जाएगा, minus 35 divide by 8, तो यह क्या होगी, हमारा final result हो गया, I hope आप लोगो को यह अच्छे से समझ में आ गया होगा तो देखो, next करते हैं तो यहाँ क्या कर सकते हैं, score, score rearrange कर सकते हैं, और score कर सकते हैं, क्या कि यह 4 और 14 को दोनों का common, क्या मतलब, दोनों का LCM 14 आ जाएगा और 10 और 20 में 20 आ जाएगा तो minus 13 अपन 20, plus 3 अपन 10 और plus 11 अपन 14 तो देखो, यह plus minus minus का 5 अपन 7 हो जाएगा इन दोनों को एक साथ कर लेते हैं, solve और इन दोनों को एक साथ कर लेते है, solve तो कितना आएगा, 20 plus इन दोनों का LCM आएगा 14, तो 20 में 20 से डिवाइट करोगा, one time होगा 1 को minus 13 से multiply करोगे, तो minus 13 आएगा, बीच में plus है तो plus 20 में 10 से डिवाइट करोगे तो 11 आएगा, बीच में minus है, तो minus आएगा, इस 14 को क्या करना है 7 से डिवाइट करना है, 2 time होगा फिर 2 को 5 से multiply करोगे, तो 10 आएगा अब इसको आगे solve करो, minus 13 plus 6, minus 7 upon 20 होगा, plus फिर इन दोनों को करोगे, तो देखो कितना आएगा 1 upon 14 होगा, अब इन दोनों को क्या लेना पड़ेगा, LCM लेना पड़ेगा तो मैं आप लोगों को यहां लेके बता देता हूँ 2 से डिवाइट करो 10 time, 7 time 2 से डिवाइट करो, 5 time 7, यह ऐसे कैसे आजाएगा फिर 5 से डिवाइट करो, 1 time, 7 time फिर 7 और 7 मतलब यह तो 7 ऐसे कैसे चलेगा तो देखो, 35, 70 और 140, तो इसका LCM कितना आएगा, 140 multiply कर लो, 75 जा 35 35 तो जा 70, और 72 जा 140, ठीक है इसके अंदर इससे डिवाइट करेंगे, 20 से तो कितने time होगा, 7 time होगा, 7 को minus 7 से multiply करेंगे, तो minus का 49 होगा, फिर इस 140 में 14 से divide करेंगे, 10 time होगा 10 को 1 से multiply करेंगे, तो 10 आएगा, जब इसको आगे और solve करोगे तो minus का 39 divide by 140 होगा, तो यह हमारा क्या होगा, final result होगा I hope आप लोगों को यह भी समझ में आगया होगा same, ऐसे ही discussion को करते हैं, तो देखो यह तो साफ साफ ही दिख रहा है, 7, 7 वाले को एक साथ ले लेते हैं, बाकि इन दोनों को एक साथ ले लेते हैं, तो minus 6 upon 7, minus 5 यहां क्या हो जाएगा देखो, पहले मैं इसको एक step solve कर देता हूँ plus minus क्या होगा minus 6 upon 7 मैं पहले इनको command ही कर देता हूँ, एक साथ लिख देता हूँ तो देखो, इस plus को इदा लारूँ, minus 6 upon 7 plus minus 15 upon 7 यह तो एक साथ लिख दिया, फिर यहां क्या होगा, plus minus 5 upon 7, minus 5 upon 6, plus minus 4 upon 9, इसको मैं एक साथ लिख देता हूँ, ठीक है, तो अब इन कर देखो, एक साथ लिख देखो, एक साथ लिख देखो, प्लस minus minus 15 upon 7 हो जाएगा plus, यहां क्या होगा, देखो minus 5 upon 6, और plus minus minus 4 upon 9 हो गया, तो देखो, इन दोनों का LCM लोगे तो 7 आएगा, उपर कितना आजाएगा minus 6 minus 15, क्यों क्योंकि 7 के अंदर इस 7 से divide करेंगे, one time होगा, 1 को minus 6 से multiply करोगे, minus 6 आएगा, बीच में minus है तो minus आएगा, इस 7 में 7 से divide करोगे, one time होगा, 1 को 15 से multiply करोगे, तो 15 आएगा plus, इन दोनों को combine करोगे तो क्या आएगा, देखो, LCM कितना आएगा, दोनों का 9 और 6 का L से माएगा, 18 18 के अंदर क्या करना है, 6 से divide करना है, 3 time होगा, 3 को minus 15 से multiply करोगे, minus 5 से multiply करोगे, तो minus 15 आएगा, बीच में minus है, तो minus आएगा 18 में क्या करना है, 9 से divide करना है 2 time होगा, 2 को minus के 4 से multiply करोगे तो minus का 8 आएगा, तो आगे solve करोगे तो क्या बनेगा देखो यह तो बन गया minus 21 upon 7 plus यह बन जाएगा minus 23 upon 18 अब देखो यहाँ जब solve करोगे तो minus का 3 आ गया और नीचे 1 लगा लो plus minus 20 इसको क्या लिख सकते हो देखो plus minus minus हो जाएगा minus का 23 upon 18 I hope यह चीज आप लोग समझ पा रहे होंगे अच्छे से यहाँ क्या है 18 तो आप LCM आएगा 1 और 18 का 18 आगा अब इस 18 में 1 से डिवाइट करोगे तो कितने टाइम होगा 1 टाइम होगा 18 टाइम होगा 18 को फिर minus 3 से multiply करोगे तो minus 54 होगा बीच में minus है तो minus आजाएगा इस 18 में इस 18 से डिवाइट करोगे 1 टाइम होगा 1 को 23 से multiply करोगे तो 23 आएगा उपर सम करके देख लो कितना आएगा 7 7 आ रहा है और नीचे कितना आ रहा है 18 आ रहा है तो यह क्या होगा हमारा final result होगा आई होप आप लगों को यह समझ में आगया होगा इन तीनों को अच्छे से note कर लीजिए अप इसे के साथ हमारा यह lecture खतम होता next lecture में हम अगले 2 questions का solution देखने वाले अगर आप लगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए और चैनल को subscribe जरूर कीजिए तब तक के लिए thank you